नमस्कार, स्वागत है आपका राष्ट्रीय न्यूज नेटवर्क पे और मैं हूं आपके साथ सोनाली बिष्ट। दुनिया में कोरोना का संक्रमण लगातार जारी है। भारत इस मामले में दुनिया का दूसरा सबसे प्रभावित देश है। अभी तक पचहत्तर लाख से अधिक मामले सामने आ चुके हैं। भारत में अभी सर्दी की शुरुआत नहीं हुई है, लेकिन विशेषज्ञ आशंका जता रहे हैं कि सर्दी के आगामी महीनों में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ सकते हैं। इसके पीछे कई वजहें बताई जा रही हैं। आइए जानते हैं कि किन कारणों से कोरोना के प्रसार के बढ़ने की आशंका जताई जा रही है। बताया जा रहा है कि ब्रिटेन में सर्दियों की शुरुआत के साथ कोरोना के मामलों में चालीस फीसदी की वृद्धि हुई है और आशंका है कि ब्रिटेन में इस सर्दी से एक लाख बीस हजार मौतें हो सकती हैं। शुरुआती महीनों के दौरान संक्रमण के फैलने के ठीक बाद यह अफवाह थी कि गर्म और ठंडा मौसम coronavirus को मार सकता है, लेकिन virus गर्मी और मानसून से बच गया है। सर्दियों में दूसरे तरह के फ्लू के पनपने की ज्यादा आशंका रहती है, इसीलिए coronavirus के लिए भी ऐसा ही सोचा जा रहा है, पर इस बात की पुष्टि नहीं हुई है। अध्ययनों से पता चला है कि स्पेनिश फ्लू, एशियाई फ्लू, हांगकांग फ्लू सहित सभी सांस की महामारियों ने खत्म होने के छह महीने बाद दूसरी लहर का सामना किया, लेकिन coronavirus के मामले में यह सर्दियों के साथ मेल खाएगा। coronavirus पहली बार नवंबर दो हज़ार उन्नीस में वुहान में पाया गया था, इसीलिए इस नवंबर में भी प्रसार की आशंका है। एक अध्ययन में कहा गया है कि महाराष्ट्र में स्वाइन फ्लू के मामले सर्दियों में ज्यादा आते हैं। सांस की समस्या वाले लोग सर्दियों के दौरान पीड़ित होते हैं। भारत में प्रदूषण के साथ इसको जोड़ा जा रहा है क्योंकि प्रमुख शहर अत्यधिक प्रदूषित हैं। कोरोना के व्यवहार में अब तक मौसम परिवर्तन के कारण कोई तब्दीली नहीं दिखी है, लेकिन जैसे जैसे उन देशों में मामलों की संख्या बढ़ रही है जहां तापमान में गिरावट शुरू हो गई है, उम्मीद है कि कोरोना भारत में भी सर्दियों के दौरान अधिक सक्रिय हो जाएगा। त्योहारों की वजह से नवंबर दिसंबर में और अधिक ट्रेन उड़ानें अंतर्राज्यीय यात्रा के साथ जारी रहेगी, जो कोरोना के मामलों को अधिक बढ़ा सकती हैं। कई यूरोपीय देश कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए अब दूसरे lockdown के तहत जा रहे हैं।